Hey guys, I am Shank and welcome to Shashank study circle. तो आज हम आपके लिए फिर से प्रेजेंट है क्लास टेन की ncert का 3.1 दो चर वाले रैखिक समीकरण चैप्टर को लेके। यानी अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं तो आपके लिए pair of two linear equation chapter है, चैप्टर नंबर थ्री जो है आपका, तो उसका Solution आज हम 3.1 का करेंगे। तो सबसे पहले मैं आप लोग से कहना चाहूँगा कि इस चैप्टर के लिए आपको ज़रूरत है एक ग्राफ कॉपी की। मैं अभी जिस कॉपी में Solution कर रहा हूँ वो भी एक ग्राफ कॉपी है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ग्राफ कॉपी है, मैंने ली है। तो आप लोग भी कोशिश करेंगे कि जितना हो सके ग्राफ कॉपी पर ही इसको बनाएं, क्योंकि इसमें जो भी आपका है बगैर ग्राफ कॉपी के आपका काम नहीं चलने वाला है। बाकी चैप्टर में आप ग्राफ कॉपी के बगैर काम चला सकते हैं, लेकिन इस चैप्टर में आपको ग्राफ कॉपी चाहिए ही चाहिए। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है, सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त करना है आपको। ठीक है, चलिए तो इसको हल करते हैं, तो वीडियो में बने रहिए, बहुत ही सिंपल है। चलिए सबसे पहले जो प्रश्न कहता है उसके हिसाब से लिखते हैं कि माना आफ्ताब की आयु, ठीक है, आयु के बारे में तो कुछ दिया नहीं है, तो माना आफ्ताब की आयु बराबर हम मान लेते हैं एक्स वर्ष, ठीक है, क्योंकि वैल्यू तो दिया नहीं है कि हाँ कितनी है, तथा पुत्री की आयु, ठीक है, क्योंकि उसकी एक पुत्री है, तो माना पुत्री की आयु जो है वो हम मान लेते हैं वाई वर्ष। ठीक है, आप इसके जगह कुछ ही मान सकते हैं, आप इसके जगह आप ए वर्ष और बी वर्ष भी मान सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब जो है प्रश्न के हिसाब से आप देखें कि आफ्ताब कहता है कि सात वर्ष पूर्व, तो चलिए सात वर्ष पूर्व देख लेते हैं इन लोग की आयु क्या थी। लिखते हैं सात वर्ष पूर्व, ठीक है, सात वर्ष पूर्व आफ्ताब की आयु, आफ्ताब की आयु जो होगी वो कितनी होगी, तो सात वर्ष यानी सात वर्ष घट जाएगा, यानी एक्स माइनस सात वर्ष, और उसकी पुत्री की आयु यानी सात वर्ष पूर्व पुत्री की आयु, क्योंकि उसकी बेटी है तो आयु बराबर हो जाएगा, तो उसकी आयु में भी तो सात वर्ष क्या करेंगे हम, घटाएंगे, ठीक है। चलिए तो अब इसके अकॉर्डिंग हम प्रश्न प्रश्न से लिखेंगे, ठीक है, यानी आप इसको स्थिति फर्स्ट से भी लिख सकते हैं, हो जाएगा। कहता है कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुना था, यानी आफ्ताब जो है वो सात गुना है, इसीलिए इक्वेशन को बराबर करने के लिए हम सात को आफ्ताब की आयु में न गुना करके हम पुत्री की आयु में गुना करते हैं, ताकि जो इक्वेशन है वो क्या हो जाए, बराबर। चलिए तो हो गया एक्स माइनस सात बराबर seven y minus forty nine, ठीक है। चलिए तो हो गया एक्स, चलिए वाई को इधर ले आते हैं, बराबर हो जाएगा minus forty nine plus seven बराबर हो गया एक्स माइनस सेवन वाई बराबर माइनस फोर्टी टू, ठीक है। ये हो गया हमारा इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। चलिए तो ये हो गया पहली स्थिति से कि पहली स्थिति में वो कहता है कि सात वर्ष पूर्व। चलिए अब प्रश्न की दूसरी स्थिति हम देखते हैं, तो वो कहता है कि अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। तो चलिए प्रश्न की अब दूसरी स्थिति देखते हैं, तो कहता है कि तीन वर्ष बाद आफ्ताब की आयु क्या हो जाएगी, तो लिखेंगे पहले आफ्ताब की आयु बराबर हो जाएगा x प्लस तीन वर्ष, ठीक है, और तीन वर्ष बाद पुत्री की आयु, ठीक है, तो पुत्री की आयु क्या है, बाई है, तो बाई प्लस तीन वर्ष, क्योंकि वर्ष जैसे ही वर्ष बढ़ेगा तो आयु क्या होगी, बढ़ेगी ना। जैसे आप अभी बारह साल के हैं, तीन साल बाद कितनी आयु हो जाएंगे, तो बारह और तीन पंद्रह। तो चलिए इसके हिसाब से देखते हैं प्रश्न से क्या हो जाएगा। चलिए तो हो जाएगा x प्लस तीन बराबर, कहता है तीन गुनी, तो तीन गुनी आफ्ताब हो जाएगा, आफ्ताब होगा, तो इसलिए हम तीन आफ्ताब की उम्र में न गुना करके हम पुत्री की आयु में गुना करते हैं, ताकि जो इक्वेशन है वो क्या हो जाए, बराबर, तो हो जाएगा x प्लस तीन बराबर थ्री बाई प्लस नाइन, तो x माइनस थ्री बाई बराबर नाइन, नौ में से तीन गया छः, यानी हो गया इक्वेशन सेकेंड, ठीक है, ये हो गया। अब चलिए अब हम क्या कर लेते हैं, इसका बीजगणितीय रूप लिखते हैं। चलिए तो हम लिखेंगे बीज गणितीय रूप में प्रदर्शन, ठीक है, इसका हम बीजगणितीय रूप में प्रदर्शन करते हैं, तो हम कैसे लिखेंगे, चलिए पहले इक्वेशन फर्स्ट को लिखते हैं। तो इक्वेशन फर्स्ट है हमारा x माइनस सेवन वाई बराबर माइनस फोर्टी टू, ये हो गया हमारा इक्वेशन फर्स्ट। इक्वेशन सेकंड देखते हैं, तो x माइनस थ्री वाई बराबर छः, ये हमारा इक्वेशन सेकंड है। ये हो गया आपका बीजीय गणितीय रूपन। अब चलिए हमें इसे क्या है, इसमें कहता है कि आपको इसको ग्राफीय निरूपण देना है, तो चलिए लिखेंगे ग्राफीय रूप में प्रदर्शन। तो ग्राफीय रूप में प्रदर्शन के लिए हम सबसे पहले हम x और y का अलग अलग मान समीकरण एक और दो के अनुरूप हमें निकालना पड़ेगा। तो चलिए समीकरण एक से पहले देख लेते हैं। समीकरण एक से समीकरण एक से देखते हैं तो x माइनस सेवन वाई बराबर माइनस फोर्टी टू, तो इसीलिए x बराबर हो जाएगा आपका minus forty two plus seven y. ठीक है, अब चलिए इसका एक आपको डब्बा जैसा बना लेना है, इसमें आपको x और y के कुछ मानों को लिखना है। ठीक है, कुछ मान को आपको क्या करना है, इसमें लिखना है x और y, और कोशिश कीजिए कि कम से कम तीन मान लिखें। ठीक है, दो से तीन मान लिखें। इस प्रश्न में हम दो मान लिख रहे हैं, आप तीन मान लिखकर भी बना सकते हैं। ठीक है, यदि इस प्रश्न में हम x, हम y बराबर जीरो लेते हैं, क्या लेते हैं, y बराबर जीरो। ठीक है, या फिर एक काम कर लेते हैं, हम x बराबर जीरो लेते हैं, क्या लेते हैं, x बराबर जीरो, तो ये जब फोर्टी टू इधर आ जाएगा, ठीक है, माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, तो सात छः बयालीस, तो y का वैल्यू छः हो जाएगा। यदि हम, आप बारी बारी से मान रखकर नीचे बना सकते हैं, ठीक है, यदि रख लेते हैं, यदि x बराबर जीरो हो जाएगा तो देखिए इक्वेशन में क्या हो जाएगा, बयालीस इधर जाएगा, बयालीस बराबर सेवन वाई, तो कट जाएगा, तो इसलिए y बराबर छः आ गया। ठीक है, अब देखिए हम रखते हैं अगर x y बराबर सेवन, तो सात सत्ते उनचास, बयालीस में से उनचास गया, बच गया कितना, सात। ठीक है, तो ये हमारा वैल्यू समीकरण एक के अनुसार x और y की वैल्यू आ गई। चलिए समीकरण दो से देखते हैं। ठीक है, समीकरण दो है हमारा क्या, x माइनस थ्री बाई बराबर छः, तो हो जाएगा x बराबर सिक्स छः प्लस थ्री बाई। ठीक है, अब चलिए इसका भी हम एक डब्बा जैसा बनाते हैं, इसमें भी हम x और y के मानों को क्या करेंगे, लिखेंगे, ताकि जो वैल्यू है हमें निकालने में क्या हो, आसानी हो। ठीक है, चलिए यहाँ हम क्या करते हैं, y का वैल्यू तीन रखते हैं, तो तीन तिया नौ, छः में से नौ गया तो छः, देखिए सॉरी x का मान माइनस तीन रखते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए माइनस तीन रखिए तो ये इधर चला जाएगा, तो हो, हो जाएगा कितना, थ्री। जैसे देखिए रखते हैं, यदि x की वैल्यू हम माइनस तीन रखते हैं, कितना रखते हैं, माइनस तीन रखते हैं, तो कितना हो जाएगा आप खुद देखिए, तो माइनस थ्री माइनस सिक्स बराबर थ्री बाई हो जाएगा ना, तो माइनस नाइन बराबर थ्री बाई तीन तिया नौ, यानी जो टोटल वैल्यू आ गया वो हो गया माइनस थ्री। ठीक है, चलिए अब इसका देखते हैं, फिर सेकेंड वैल्यू रखते हैं कि बाई बराबर मान लेते हैं ज़ीरो, कितना ले लेते हैं? ज़ीरो। तो ये ज़ीरो, थ्री इंटू ज़ीरो तो ज़ीरो, तो सिर्फ वैल्यू कितनी बच गई? सिक्स बच गई। यानी दो डब्बे आ गए हमारे एक्स और वाई के। चलिए अब इसका हम ग्राफीय निरूपण करते हैं। चलिए तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि दो इक्वेशन के लिए हमारा जो डब्बा हमने बनाया था वो कुछ ऐसा वैल्यू आया है। तो चलिए इसके अनुसार हम ग्राफ कॉपी पर क्या है इसको हम दर्शाएंगे। तो चलिए इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी आपको एक पेंसिल की, आप पेंसिल से बनाइएगा, और एक आपको एक रूलर की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप लोग पेंसिल और रूलर ले लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला जो हमको निरूपण करना है एक्स माइनस सेवन वाई बराबर माइनस बयालीस से जीरो कॉमा छः, यानी इसको आप लिख सकते हैं जीरो कॉमा छः और सात कॉमा सात। तो सबसे पहले जीरो कॉमा छः, चलिए जीरो कॉमा छः देखते हैं भाई, जीरो यहाँ है, छः यहाँ है, ठीक है। तो यह बिंदु जो है यहाँ पर होगा, ठीक है। थोड़ा इसको हम मोटा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए हमने इसको कर लिया। दूसरा है आपका सात कॉमा सात, यानी एक्स पर भी सात, ठीक है, एक्स पर सात, सात यहाँ है, थोड़ा सा आप सही से लीजिएगा, मेरा छोटा पड़ गया। ये सात है और आप देखिए तो यहाँ भी सात, यहाँ सात है, ठीक है। यहाँ बिंदु क्या है? सात है। तो सात और सात कहाँ मिलता है? देखिए सात और सात देखें तो यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। चलिए इस बिंदु पे क्या है? सात और सात मिल रहा है, ठीक है। ये चीज़ आपको देख लेना है। दूसरा आप इक्वेशन देखें तो है माइनस तीन कॉमा माइनस तीन, ठीक है। दूसरा इक्वेशन क्या है? माइनस तीन कॉमा तीन है और एक है छः कॉमा जीरो। चलिए तो देखते हैं माइनस तीन कॉमा माइनस तीन, देखिए माइनस तीन बाई के लिए इधर, एक्स के लिए इधर, ये एक बिंदु यहाँ पर मिलता है। देखिए ऊपर ही माइनस एक्स माइनस थ्री, इधर भी माइनस थ्री, चलिए हो गया। और दूसरा है हमारा छः कॉमा जीरो, यानी बाई जीरो है, एक्स पर छः यानी यहाँ है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको हमें मिलाना है, ठीक है। तो आप इसे मिलाइएगा तो वैल्यू आपको कुछ ऐसा दिखेगा। तो सबसे पहले देखिए इसको आप मिलाते हैं, ठीक है। तो ये समी, एक समीकरण में था तो इसलिए क्या करते हैं एक लाइन में इसको हम मिलाएंगे तो देखिएगा सम, कुछ इस प्रकार का आपका ग्राफीय निरूपण ये दिखेगा, ठीक है। ये एक सीधे रेखा में चला गया, तो ये किसका था, एक्स माइनस सेवन बाई बराबर फोर्टी टू, ठीक है, इसका था। तो हमें जो है इसका जो बिंदु है यहाँ पर सात कॉमा सात लिखना पड़ेगा, और यहाँ जो ये किसका था जीरो कॉमा छः पर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको लिखना पड़ेगा। चलिए ये पहला पॉइंट का था, इसी का देखिए इसी में है। अब इन दोनों को हम मिलाते हैं, ये बिंदु माइनस थ्री कॉमा थ्री है, तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं minus three comma minus three, और ये है हमारा छः कॉमा जीरो। चलिए अब इसको मिला लेते हैं, चलिए तो ये कुछ आपको ऐसा दिखता है, ठीक है। तो आप इसको इस प्रकार बना सकते हैं और इसकी जो इमेज है हम आपको लास्ट में वीडियो में आपको दे देंगे, तो आप देख देख लीजिएगा कि ग्राफ कैसा है, ठीक है। तो उसके अनुरूप आप खुद से बना लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। क्वेश्चन नंबर दो आप ध्यान से देखें तो क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि क्रिकेट टीम के एक कोच ने उनचालीस सौ रुपये में तीन बल्ले तथा छः गेंदें खरीदी। बाद में उसने एक बल्ला उसी प्रकार दो गेंद तेरह सौ रुपये में खरीदी। इस स्थिति में बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूपों में, यानी इस स्थिति को आपको बीजगणितीय और ज्यामितीय रूपों में चलिए व्यक्त करना है। तो चलिए बहुत ही सिंपल है, आसान है, आप बना सकते हैं। चलिए लिखते हैं कि माना एक बल्ले का मूल्य, क्योंकि बल्ला का मूल्य दिया नहीं है तो बल्ले का मूल्य हम मान लेते हैं एक रुपया। क्या मान लेते हैं? एक रुपया। आप एक रुपया भी मान सकते हैं। और एक गेंद का मूल्य, ठीक है, एक गेंद की मूल्य जो है उसको मान लेते हैं हम बाई रुपया, ठीक है, हमने मान लिया। चलिए अब इसको हम लोग क्या करते हैं, बीज गणितीय रूप में लिखते हैं। किस रूप में लिखते हैं? बीज गणितीय रूप में, ठीक है। इसको क्योंकि हमको सबसे पहले कहता है कि बीज गणितीय रूप में लिखें, फिर बाद में इसे आपको ग्राफीय निरूपण में लिखना है। चलिए तो पहला स्थिति में कितने बल्ले हैं? तीन बल्ले हैं, यानी थ्री इंटू एक्स प्लस छः गेंदे यानी छः बाई, और कुल मूल्य कितना लगा है? उनचालीस सौ रुपया, ठीक है, हो गया समीकरण एक। दूसरी स्थिति में कहता है एक बल्ला यानी एक्स, ठीक है, और दो गेंदे हैं यानी टू बाई बराबर कहता है तेरह सौ रुपया। ये हो गया समीकरण दो। अब चलिए तो समीकरण पहले एक से चलते हैं। किससे चलते हैं? समीकरण एक से। समीकरण एक, एक क्या है? Three x plus six y बराबर उनचालीस सौ रुपया, ठीक है। आप देखिए इसमें कुछ कॉमन निकल रहा है थ्री, तो हो जाएगा एक्स प्लस टू बाई बराबर उनचालीस सौ रुपया। आप देखिए तीन से कटता है उनचालीस सौ कितने बार में? तेरह सौ से, तो हो जाएगा एक्स प्लस टू बाई बराबर तेरह सौ रुपया, ठीक है। अब आप ध्यान दें, चलिए सबसे पहले इसका निकाल लेते हैं तब आपको हम बताएंगे। एक्स बराबर हो गया तेरह सौ माइनस टू बाई, ठीक है। अब बाई वाई से जैसे हम डब्बा बनाते थे उस डब्बा बना के हम इसी का वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। चलिए तो X तथा वाई की वैल्यू हम निकालेंगे। देखिए हम डायरेक्ट आपको वैल्यू लिख देते हैं, आप जो है बारी वाइज इसका कुछ भी वैल्यू, कोई ज़रूरी नहीं कि जो हमने लिखा है आप वही वैल्यू रख के बनाएं, आप कोई वैल्यू रखते रख के बना सकते हैं। यदि मान लीजिए कि हम बाई बराबर तीन सौ रखते हैं तो तीन दूनी छः सौ, तेरह सौ में छः सौ गया, कितना बच गया सात सौ। अब देखते हैं बाई की वैल्यू चार सौ रखते हैं तो चार दूनी आठ सौ, तेरह में से आठ सौ गया, पाँच सौ बचा। अब जो है हम बाई बराबर पाँच सौ रखते हैं तो पाँच सौ दूनी हज़ार, तेरह सौ में हज़ार गया, तीन सौ बचा। ठीक है, ये हो गया समीकरण एक से। अब चलिए हम समीकरण दो से देखते हैं। समीकरण दो से हम ध्यान दें तो समीकरण दो जो है एक्स प्लस टू बाई बराबर है तेरह सौ रुपया। अब आप ध्यान दें कि यही समीकरण आपको यहाँ दिख रहा है ना, एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ, यहाँ भी एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ। तो यहाँ यदि यहाँ भी यदि आप डब्बा बनाएं तो कोशिश करें कि यही जो सेम चीज़ है वही क्या करें, लिख दें, क्योंकि जब समीकरण सेम है तो वैल्यू हम अलग अलग क्यों रखें। जो आपको दिख रहा है वही वैल्यू आप आराम से पुट करें और ग्राफ बना दें, ज़्यादा मेहनत की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब इसका हम क्या करते हैं, हम इसको ग्राफीय निरूपण हम करते हैं। चलिए जो हमारा ग्राफ कॉपी है वो रेडी है और आप लोग भी ग्राफ कॉपी पर पेंसिल की सहायता से बनाएं, पेन की सहायता से नहीं, क्योंकि पेन की सहायता से बनाइएगा तो आपको एग्जाम में नंबर नहीं मिलेगा। तो चलिए हमारे पास जो स्थिति है समीकरण के अनुसार आप देख सकते हैं कि समीकरण एक तथा समीकरण दोनों की स्थिति जो है वो सेम है, तो आपको सेम ही करना है, कुछ अलग अलग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहला जो कंडीशन है वो है सात सौ कॉमा तीन सौ। हमने देखिए यहाँ हाईएस्ट संख्या दिख रहा है आपको सात सौ, तो हमने कोशिश किया कि 700 तक देखिए एक्स एक्स पर लाइन खींचा है, बाई पर हमने 700 से थोड़ा ज़्यादा ले लिया क्योंकि मैंने जो लाइन थी वो लंबी ली है। आप हाईएस्ट 700 से 800 के बीच लें तो देखिए 700 800 के बीच मैंने 100 का अंतर लिया, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700। आप चाहें तो और भी कोई अंतर ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। बट मैंने 100 से लिया था क्योंकि संख्या 200, 300, 400 है तो इसीलिए 100 के पहाड़े में सभी आ जाते हैं, इसीलिए हमने ऐसा किया है। तो चलिए पहला है हमारा सात सौ कॉमा तीन सौ। चलिए एक्स पर वैल्यू है सात सौ और वाई पर जो वैल्यू है वो तीन सौ है। तो देखिए सात सौ नीचे से और सामने से तीन सौ, तो जो वैल्यू है वो यहाँ पर आती है। तो चलिए यहाँ पर रख लेते हैं, यहाँ पर दो वैल्यू है तो इसीलिए हम थोड़ा सा ज़्यादा मोटा लेंगे क्योंकि देखिए यहाँ भी नीचे वाले में भी सात सौ कॉमा तीन सौ। चलिए दूसरी वैल्यू पाँच सौ चार सौ, तो एक्स पर पाँच सौ वाई पर चार सौ, तो जो वैल्यू है आप देखें तो यहाँ आ रहा है, ये है क्योंकि देखिए यहाँ बाई के अनुसार 400, नीचे एक्स के अनुसार 500 है। ठीक है, तीसरी स्थिति है 300 500, यानी एक्स पर 300 बाई पर 500 यहाँ पर है। अब देखिए बाई के लिए सामने 500, एक्स के लिए नीचे है 300। चलिए अब इसको हम क्या करते हैं, रूलर की सहायता से हम इसे मिला लेते हैं। ठीक है, चलिए हम इसे मिला लेते हैं।
चलिए हमने इसे मिला लिया। यहाँ पर जो है हमें दो लाइन ड्रॉ करनी है, इसके लिए दो लाइन तो एक साथ ड्रॉ करने से बेहतर है कि यहाँ पर दो दो तीर का निशान दे देंगे। इससे ये हम कह सकते हैं कि ये जो लाइन है इस पर क्या है, दो लाइनें इंटरसेक्ट करे। चलिए अब इस यहाँ पर जो वैल्यू था वो था हमारा सात सौ कॉमा तीन सौ, ठीक है। यहाँ पर जो वैल्यू था नीचे x का वैल्यू सबसे पहले लिखते हैं, y की वैल्यू बाद में, y के सामने चार सौ तो चार सौ। ये जो वैल्यू है x पर कितना है तीन सौ और सामने वैल्यू कितना है तो पाँच सौ, यानी तीन सौ कॉमा पाँच सौ गया, ठीक है। तो चलिए समीकरण लिख लेते हैं। तो पहला जो समीकरण था हमारा, अगर वो देखें तो जो पहला समीकरण था वो है हमारा थ्री एक्स प्लस वाई बराबर तेरह उनचालीस सौ रुपया, ठीक है, थ्री एक्स प्लस वाई। चलिए three x plus six y, sorry six y यहाँ छः होगा तो छूट गया था। और देखिए जो दूसरा समीकरण था हमारा वो हम नीचे लिख लेते हैं, एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ। इससे ये पता चलता है कि देखिए समीकरण आपको लिखना काफ़ी ज़रूरत है, क्योंकि समीकरण से ये पता चलता है कि ये जो आपने जो ग्राफ बनाया है वो किस किस समीकरण का है। और इस पर तो इस लाइन पर तो एक ही एक ही लाइन के अंदर दो दो समीकरण है, तो एक समीकरण को हम ऊपर लिखते हैं, एक समीकरण को हम नीचे की ओर हमने लिख दिया है। तो इस प्रकार आप इस ग्राफ को बना सकते हैं, ठीक है। और ये ग्राफ किस टाइप का है भाई, तो समपाती है, क्योंकि एक ही लाइन पर दो समीकरण मिली है, क्योंकि इसके हर देखिए हर बिंदु पर कहीं ना कहीं टच हो रहा है। यहाँ पर भी दो बिंदु, यहाँ पर यहाँ पर भी दो समीकरण टच कर रहे हैं, यहाँ पर भी दो समीकरण टच कर रहा है, इसीलिए क्या है ये समपाती है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि दो केजी सेब और एक केजी अंगूर का मूल्य किसी दिन एक सौ साठ रुपये था। एक महीने बाद चार केजी सेब और दो केजी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो जाता है। तो इस स्थिति का बीजगणितीय एवं ज्यामितीय रूप में आपको क्या करना है, व्यक्त करना है। तो चलिए सबसे पहले सेब और अंगूर का मूल्य हमें नहीं पता है, तो मूल्य लिख लेते हैं कि माना एक केजी सेब का मूल्य, ठीक है, सेब का मूल्य नहीं पता है इसीलिए हम कितना लिखते हैं एक सौ रुपया। और माना एक केजी अंगूर का मूल्य, ठीक है, आप कॉमा देके नहीं लिखेंगे, आप पूरा लिखेंगे, ठीक है, ये तो आपको बताना है इसलिए हम कॉमा लिख रहे हैं। चलिए अब इसका हम बीज गणितीय रूप में लिखते हैं, ठीक है, बीज गणितीय निरूपण, ठीक है। चलिए जो प्रश्न के हिसाब से कहता है, सबसे पहली स्थिति में कितना सेब था, दो केजी, यानी टू इंटू एक्स, क्योंकि सेब का मूल्य एक रुपया है, प्लस एक के जी अंगूर, तो एक इंटू बाई यानी बाई बराबर कुल मूल्य एक सौ साठ रुपया पड़ा है, यानी समीकरण एक। दूसरी स्थिति क्या है, चार के जी सेब यानी चार एक्स प्लस दो के जी अंगूर यानी टू बाई इसका मूल्य पड़ा तीन सौ रुपये, इसका हम हो गया समीकरण दो। चलिए तो समीकरण एक से पहले देखते हैं, ठीक है। टू एक्स प्लस बाई बराबर एक सौ साठ, ठीक है। तो चलिए बाई बराबर इधर ही रहने देते हैं, एक सौ साठ माइनस टू एक्स। चलिए अब इसका क्या है, हम सबसे पहले डब्बा के रूप में बनाकर हम वैल्यू को हम लिखेंगे एक्स बाई। चलिए कम से कम तीन वैल्यू कम से कम लाइए, ठीक है। हमने तो पहला क्वेश्चन में जानबूझकर दो को दो लिखा, लेकिन आप लोग कोशिश कीजिए कि कम से कम तीन। हम तो मुझे तो टाइम बचाना, आपको थोड़ी टाइम बचाना। चलिए तो पहला देखते हैं, यदि हम x बराबर जो वैल्यू है चालीस रखें, कितना रखें चालीस, तो चालीस दूनी अस्सी, ठीक है, कितना हो जाएगा, यानी अस्सी हो जाएगा। तो साठ में से गया कितना अस्सी, तो कितना बचा आ गया कितना अस्सी। अब देखिए हम यहाँ पर जो वैल्यू है हम रखते हैं x बराबर पचास, देखिए पचास दूनी सौ, तो एक सौ साठ में से सौ गया साठ हो गया। अब जो है हम यहाँ रखते हैं x की वैल्यू बराबर साठ, कितना आता है साठ, तो साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ साठ में से एक सौ बीस गया, वैल्यू कितना चालीस, ठीक है। तो आप मिला लीजिएगा, यानी पहले हमने चालीस रखा तो चार दूनी अस्सी, तो अस्सी आया, पचास रखा तो साठ आया, साठ रखा तो चालीस आया, ठीक है। ये हो गया स्थिति फर्स्ट के लिए। अब देखते हैं समीकरण दो से, अब समीकरण दो से देखते हैं। समीकरण दो जो है हमारा है चार एक्स प्लस टू वाई बराबर तीन सौ। सबसे पहले देखिए दो कॉमन निकल रहा है तो हो जाएगा टू एक्स प्लस वाई बराबर तीन सौ। इसको काटेंगे तो डेढ़ सौ बार में कटेगा, यानी हो जाएगा टू एक्स प्लस वाई बराबर डेढ़ सौ, ठीक है। अब देखिए हो जाएगा ये बाई बराबर डेढ़ सौ माइनस टू एक्स। चलिए अब इसको फिर से हम डब्बा बनाकर हम लिखते हैं, चलिए ठीक है। तो एक्स बाई, चलिए अब हम क्या है यहाँ पर भी एक्स का स्टार्ट हम करते हैं चालीस से, तो चालीस दूनी अस्सी, तो डेढ़ सौ में अस्सी गया सत्तर। अब हम पचास लेते हैं तो पचास नहीं सौ, डेढ़ सौ में से सौ गया तो पचास ही आएगा। अब हम साठ लेते हैं तो कितना हुआ डेढ़ सौ में एक सौ बीस गया तीस आया, ठीक है। तो चलिए अब इसका हम ग्राफ पर चलते हैं। चलिए हमने ग्राफ बना लिया है और हमारी जो स्थिति है वो दो स्थिति इस प्रकार है, ठीक है। तो चलिए स्थिति के हिसाब से हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहली जो स्थिति है वो है चालीस कौमा अस्सी, फिर है पचास कौमा साठ, यानी एक्स पर चालीस। देखते हैं एक्स पर चालीस, चलिए एक्स पर चालीस है और हमें चलना है बाई पर अस्सी, ठीक है, बाई पर अस्सी। तो चलिए चालीस के सामने चलते हैं और बाई पर अस्सी देख लेते हैं। बाई पर अस्सी और चालीस के सामने यदि हम देखें तो ये जो लाइन है यहाँ पर आती है, ठीक है।
चल दूसरी स्थिति में हम देखें तो है पचास कौमा साठ, यानी x के लिए हम देखें तो x के लिए पचास है और y पर देखें तो यही बिंदु साठ पर जाती है, ठीक है। तो यानी पचास कौमा साठ जो है वो इस लाइन पर आती है, ठीक है, यहाँ पर आ रही है। तो चलिए हमने यहाँ मिला लिया, यानी ये जो बिंदु है पचास कौमा साठ है, ठीक है। और यहाँ पर जो बिंदु हमने मिलाया वो था चालीस कौमा अस्सी, ठीक है। तीसरी स्थिति देखते हैं, तीसरी स्थिति है साठ कौमा चालीस, यानी बाई एक्स पर साठ और जो है बाई पर चालीस है, तो जो बिंदु है वो यहाँ है। आप देख सकते हैं बाई के लिए चालीस, एक्स के लिए साठ। तो जो नीचे की लाइन होती है वो एक्स की होती है, सामने वो चली जाती है बाई के लिए। तो चलिए पहली स्थिति को हम सबसे पहले मिला लेते हैं। पहली स्थिति आप देख सकते हैं ये ऐसे तीन बिंदु बना है। तो चलिए सबसे पहले इसको हम मिला लेते हैं। चलिए इसको मिलाते हैं तो आपको जो है कुछ स्थिति इस प्रकार दिखती है, ठीक है, यानी इस प्रकार आपको लाइन जो है वो दिखता है बना हुआ। तो चलिए इसमें समीकरण लिख देते हैं। जो समीकरण किसका है भाई, तो समीकरण था हमारा, अगर आप देखें तो टू एक्स प्लस वाई यानी टू एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ, ये इसका था, ठीक है। अब चलिए हम देखें दूसरी स्थिति, तो दूसरी स्थिति है चालीस कौमा सत्तर, यानी x पर चालीस, x पर क्या है चालीस है और y पर चलते हैं इसी सीध में सत्तर, तो यहाँ पर आ रहा है। चलिए इसको हम मिला लेते हैं। दूसरी स्थिति है पचास कौमा पचास, यानी बाई के लिए ही पचास और एक्स के लिए पचास यहाँ है। चलिए इसको हमने डॉटेड लाइन से मिला लिया। इस पे हम लिख देते हैं, ये हो गया चालीस कौमा सत्तर, ये है हमारा पचास कौमा पचास। और तीसरी स्थिति है साठ कौमा तीस, यानी देखें तो x के लिए साठ और y के लिए तीस, जो इस लाइन पर है, ठीक है। अब चलिए इस इसको भी हम क्या करते हैं, मिला लेते हैं। तो आप पेंसिल से मिलाइएगा, आप पेंसिल से ही बनाएगा, एग्जाम में आप पेन का यूज नहीं कर सकते, पेन का यूज कीजिएगा एग्जामिनर आपका नंबर देगा नहीं। चलिए तो हम इसको मिला लेते हैं। ये लाइन भी जो क्या है एक दूसरे के देखिए समान समानांतर है, यानी पैरेलल है। तो चलिए इसका भी समीकरण लिख लेते हैं। तो जो इसका समीकरण था वो समीकरण आप ध्यान दे तो वो है four x plus two y बराबर तीन सौ, लिख देंगे four x plus two y बराबर तीन सौ, ठीक है, तो याद रखना यदि ये पूछे कि हाँ ग्राफ कैसा है तो आप इसमें लिखेंगे कि ग्राफ क्या है, समानांतर है। लेकिन ग्राफ आपसे ये नहीं पूछता है कि ग्राफ कैसा है, यानी आपसे ये पूछे कि इसका कितना हल होगा तो आप क्या बताइएगा कि इसके कोई हल नहीं होंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। और नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना और यदि अच्छा लगे तो लाइक कर देना। तब तक के लिए धन्यवाद।